ऑल राइट, हाय एवरीवन, मेरा नाम है प्रतीक पी सावंत और मैंने आईआईटी बॉम्बे से अपना मास्टर्स किया है। लास्ट छः सालों से भी ज़्यादा टाइम हो चुका है मैं GATE एस्पिरेंट्स को गाइड कर रहा हूँ। मैंने बहुत सारे एस्पिरेंट्स को करेक्ट पाथ पे गाइड किया है इस GATE exam की जर्नी में। तो आपको मैं बता सकता हूँ एग्जैक्टली कि आप इस पाँच मंथ में कैसे GATE exam में रैंकर बनने जितना प्रिपरेशन कर सकते हो, आपके लिए कौन सा ब्रांच सबसे बेस्ट हो सकता है, क्यों ये ब्रांच आपके लिए सबसे बेस्ट है, कैसे आपका रिवीजन होगा, क्या प्लेसमेंट्स हैं इस ब्रांच का आईआईटीज में, वो सब डिस्कस करूंगा। साथ ही साथ Free resources कौन से हो सकते हैं, पेड रिसोर्सेज कौन से हो सकते हैं, सब कुछ एक ही वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं। मैंने हाल ही में दो महीना पहले प्लेसमेंट को लेके वीडियो बनाया था आईआईटी बॉम्बे के, जिसमें चार फाइनल ईयर कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स थे। उन्होंने बताया था किस तरह से प्लेसमेंट्स में AI के जॉब रोल्स हर साल इंक्रीज हो रहे हैं। जो स्टूडेंट्स बाकी जॉब रोल्स के लिए प्रिपेयर करते थे, उन्होंने भी AI के जॉब रोल्स के लिए प्लेसमेंट के टाइम शिफ्ट किया और AI के जॉब रोल्स क्रैक करने की कोशिश की, क्योंकि इतने ज़्यादा नंबर्स में थे। वैसे मैंने कुछ दिन पहले आईएससी के एक स्टूडेंट के साथ बात किया जो हमारी कंसल्टेशन में से गए हैं, और उन्होंने भी बताया कि वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है अभी, कंप्यूटर साइंस में एडमिशन मिलने के बाद भी वो क्या कर रहे हैं, वो AI के सब्जेक्ट्स में इंटरेस्टेड है। क्यों? क्योंकि आईएससी में भी AI के जॉब रोल्स बहुत ज्यादा आते हैं। वैसे आईआईटी मद्रास की भी कहानी है। तो आप सोच सकते हो कि जो भी कंट्री के सबसे टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं वहां पे AI के जॉब रोल्स बहुत ज्यादा आते हैं, डेटा साइंस के जॉब रोल्स बहुत ज्यादा आते हैं। वहां पे बहुत सारे स्टूडेंट्स AI के लिए प्रिपरेशन करते हैं, AI का प्रोफाइल बनाते हैं। इसीलिए किसी ना किसी रीजन से आईआईटीज ने मिलके, आईएससी ने मिलके data science AI paper launch किया था, क्योंकि कंपनीज ही उतने नंबर्स में आ रहे हैं आईआईटीज में, टॉप इंस्टीट्यूट्स में। ठीक है, तो अगर आप डेटा साइंस AI के लिए मोटिवेटेड हो, एक गुड न्यूज ये है कि सिर्फ 350 आवर्स का आपका सिलेबस हो सकता है ज्यादा से ज्यादा, और 350 आवर्स पांच महीने में बहुत ही अच्छे से देख के खत्म कर सकते हैं, रिवीजन करके खत्म कर सकते हैं, प्रैक्टिस करके खत्म कर सकते हैं। AI, डेटा साइंस AI से सबसे बेस्ट ब्रांच आपके लिए कोई नहीं हो सकता अगर आप जीरो से प्रिपरेशन करना स्टार्ट करने वाले हो अभी, क्योंकि ये ब्रांच का आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो सकता है। मैं आपको पेड रिसोर्सेज भी बताऊंगा, Free resources भी बताऊंगा और टॉप नॉच बताऊंगा, दोनों जो आपके लिए सबसे बेस्ट होगा।
तो अगर मैं बात करूं सिलेबस में छह सब्जेक्ट्स हैं, मैथमेटिक्स एक सब्जेक्ट है और मशीन लर्निंग एक सब्जेक्ट है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक सब्जेक्ट है, डेटा स्ट्रक्चर्स एल्गोरिदम एक सब्जेक्ट है Python के साथ, Dbms एक सब्जेक्ट है, एप्टीट्यूड एक सब्जेक्ट है। इसमें से जो सबसे तीन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं वो है mathematics, DSA Python and machine learning. इन तीनों सब्जेक्ट्स को अगर आपने अपना स्ट्रेंथ बना लिया, और एप्टीट्यूड तो है ही बाय डिफॉल्ट, तो आपको GATE exam में रैंक निकालने से कोई रोक नहीं सकता। सबसे ज्यादा वेटेज इन्हीं तीन चार सब्जेक्ट्स का होगा एप्टीट्यूड मिला के। कौन से sir? Mathematics, machine learning, DSA Python and aptitude. बाकी सब्जेक्ट्स भी आप कर लोगे, पर ये सब्जेक्ट्स को एक्चुअल में आपको स्ट्रॉन्ग करना है, स्ट्रेंथ बनाना है। तो मैंने आपको सिलेबस डिस्कस कर लिया, छह सब्जेक्ट्स हैं सिर्फ, बाकी सारे ब्रांचेस में कितने सारे सब्जेक्ट्स होते हैं। कंप्यूटर साइंस का हमारा सिलेबस, जहाँ पे हमारा डेटा साइंस AI का कोर्स है 350 आवर्स का, वही कंप्यूटर साइंस का हमारा कोर्स है 750 आवर्स का, डबल ऑलमोस्ट। तो कैसे आप प्रिपरेशन करोगे Free resources के साथ भी, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले मैं स्ट्रेटेजी क्या होगा, रोड मैप क्या होगा आपका आ, इन पांच महीनों में, वो डिस्कस करना चाहता हूँ। सबसे पहले आप डेटा स्ट्रक्चर्स एल्गोरिदम सब्जेक्ट के साथ स्टार्ट कर सकते हो, जो एक लैंग्वेज इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट है। जब भी आप एक घर बनाते हो, कुछ रूल्स होते हैं कि ऐसा बेडरूम होना चाहिए, मास्टर बेडरूम के अंदर वॉशरूम भी होना चाहिए, कुछ रूल्स है देखिए घर बनाने के। उस पर पेंट हम कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी कलर का कर सकते हैं, पर घर बनाने का एक स्ट्रक्चर होता है जो पेंट इंडिपेंडेंट होता है। तो डेटा स्ट्रक्चर्स एल्गोरिदम आप लैंग्वेज इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट समझ सकते हो, उसे सूडो कोड के हेल्प से भी प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहला सब्जेक्ट आप data structures algorithm subject prepare करोगे, जो हमारे कोर्स में 82 टू 85 आवर्स के आसपास कुछ तो है। वैसी Free resources में भी उतने ही घंटे का होगा, जो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, ठीक है। सबसे बेस्ट स्टार्ट हो सकता है DSA. उसके बाद आप प्रिपेयर करिए Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो DSA आप कब से लेके कब तक करोगे? अगस्त 20 से लेके सितंबर 10 तक आपका DSA हो जाएगा। कंडीशन क्या है कि आप तीन घंटे के लेक्चर्स रोज देखोगे, तीन घंटे के लेक्चर्स, और तीन घंटे के लेक्चर्स देख के मेन नोट्स बनाने के लिए टोटल सिटिंग कितने घंटे का होना चाहिए? पांच छह घंटे का होना चाहिए, ठीक है। तीन घंटे का मत समझिए, चार घंटे का लेक्चर्स आप रोज देखोगे। तो चार घंटे का लेक्चर्स देख के मेन नोट्स बनाने के लिए सेवन टू एट आवर्स का प्रिपरेशन होना चाहिए। तो आप जब भी सेवन टू एट आवर्स का प्रिपरेशन करोगे तब थ्री फिफ्टी आवर्स आप कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। 350 आवर्स आपको कम लग रहा है अगर, वो भी आप तभी कंप्लीट कर पाओगे जब आप सेवन टू एट आवर्स का सिटिंग रोज करोगे एग्जाम तक, तब, ठीक है। तो DSA आपका अगस्त 20 से लेके सितंबर 10 तक कंप्लीट हो जाएगा अगर आप हर रोज 4 घंटे के लेक्चर्स देख के मेन नोट्स बना के रिवीजन करके खत्म कर रहे हो, ठीक है। उसके बाद आप Python चूज करोगे। Python 50 आवर्स के आसपास होना चाहिए। वो आपका कब से लेके कब तक चलेगा? सितंबर 11 से लेके सितंबर 24 तक, ठीक है। उसके बाद आप क्या करोगे? सितंबर 24 के बाद नया सब्जेक्ट स्टार्ट करोगे क्या? नहीं। उसके बाद आपको 2 दिन का गैप लेना है, सितंबर 25, सितंबर 26, ताकि आप data structures algorithm subject revision कर सको अपने मेन नोट्स का। फिर जाके आप सितंबर 27 को एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करोगे जो होगा मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स आपका 85 आवर्स के आसपास आप समझ सकते हो, 85 टू 90 आवर्स, ठीक है। तो आप कब से लेके कब तक खत्म करोगे? सितंबर 27 से लेके अक्टूबर 17 तक। यहाँ पे प्लस माइनस फोर फाइव डेज हो सकते हैं, मैं प्लानिंग एक लेके आया हूं उसके हिसाब से बता रहा हूं। सितंबर 27 से लेके अक्टूबर 17 तक आपका मैथमेटिक्स हो जाना चाहिए। Linear algebra, probability statistics, calculus. Statistics का कुछ हिस्सा मशीन लर्निंग में हमारे स्टूडेंट्स करते हैं और वैसी ऑप्टिमाइजेशन का भी कुछ हिस्सा मशीन लर्निंग में हमारे स्टूडेंट जाके करेंगे, क्योंकि वहां पे वो समझना ज्यादा आसान है। पर आप समझ लीजिए कि ये रफ आइडिया मैं आपको दे रहा हूं। मैथमेटिक्स आपको अक्टूबर 17 को खत्म होने के बाद तुरंत नेक्स्ट सब्जेक्ट नहीं उठाना है, Python वापस रिवाइज करना है। Python आप कब से ले कब से लेके कब तक रिवाइज करोगे? अक्टूबर 18 से लेके अक्टूबर 19 तक। फिर आप Dbms सब्जेक्ट उठाओगे अक्टूबर 20 से लेके नवंबर 2 तक, ठीक है। फिर आप वापस से नया सब्जेक्ट उठाओगे क्या Dbms होने के बाद? नहीं, आपको मैथमेटिक्स रिवाइज करना है। आप नवंबर 3 और नवंबर 4 को मैथमेटिक्स रिवाइज करोगे। आप DSA वापस से रिवाइज करोगे नवंबर 5 और नवंबर 6 को। उसके बाद आप नया सब्जेक्ट उठाओगे मशीन लर्निंग, कब? नवंबर 7 को। तो नवंबर 7 से लेकर नवंबर 27 आपका मशीन लर्निंग चलेगा। मशीन लर्निंग भी आप समझ सकते हो 50 आवर्स के आसपास आपका होना चाहिए कंटेंट, 50 आवर्स बहुत ही अच्छे लेवल पे डिस्कशन हो सकता है। डेटा प्री प्रोसेसिंग भी डिस्कस हो सकता है जो आपके सिलेबस में लिखा नहीं है, पर मेरे हिसाब से उसमें से भी क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। Theoretical बेस्ड क्वेश्चंस आ सकते हैं, एमएसक्यू बेस्ड। तो मशीन लर्निंग में 50 आवर्स अगर आप स्पेंड करना चाहते हो कंटेंट, 50 आवर्स का कंटेंट, ठीक है, तो नवंबर 7 से लेकर नवंबर 27 तक आपका हो जाएगा। उसके बाद एप्टीट्यूड प्रिपेयर करिए नवंबर 28 से लेकर दिसंबर 18 तक। फिर आप क्या करोगे, सारे सब्जेक्ट्स वापस रिवाइज करोगे। Python दिसंबर 19 से लेकर दिसंबर 20, मैथमेटिक्स दिसंबर 21 से लेकर दिसंबर 22, DSA दिसंबर 23 से लेकर दिसंबर 24, मशीन लर्निंग दिसंबर 25 से लेकर दिसंबर 26। उसके बाद सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्ट आपके सिलेबस में जो है एप्टीट्यूड, वो आप प्रिपेयर कर सकते हो, ठीक है, जिसमें से चार पांच मार्क के भी क्वेश्चंस मुश्किल से आएंगे, ठीक है। तो ये कुछ एक रोड मैप है जो आप फॉलो कर सकते हो और बहुत ही रिगरस प्रिपरेशन करके, रिवीजन करके, प्रैक्टिस करने के बाद भी आपका दिसंबर में सिलेबस कंप्लीट हो सकता है। एप्टीट्यूड के साथ जनवरी फर्स्ट वीक आप, सॉरी AI के साथ, AI जो सब्जेक्ट है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वो सब्जेक्ट के साथ जनवरी फर्स्ट वीक तक समझ सकते हो, या फिर जनवरी दस तक, या फिर वर्स्ट केस में जनवरी पंद्रह तक। तो जीरो से प्रिपरेशन स्टार्ट करके भी हम सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं डेटा साइंस AI में, अगर आपके पास रिसोर्सेज अच्छे हैं तो। तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं, एक तो Free resources आप यूज कर सकते हो जैसे Python, मशीन लर्निंग, ठीक है, मैथमेटिक्स, इन सब के तो बीएस डिग्री जो आईआईटी मद्रास का है उसमें भी बहुत अच्छे रिसोर्सेस हैं, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। और मैथमेटिक्स के लिए मैं स्पेसिफिकली Linear algebra के लिए गिल-, गिलबर्ट स्ट्रैंग का प्लेलिस्ट आपको रिफर करूंगा। सेवेंटी एटी वीडियोस के आसपास कुछ वीडियोस हैं, उसके बियॉन्ड आपको कुछ जरूरत नहीं है। लेस देन फोर्टी आवर्स होगा वो, और वर्ल्ड के सबसे बेस्ट टीचर है वो। सारे इंस्टीट्यूट्स उन्हीं का Linear algebra देखने के लिए प्रिफर करते हैं, इवन आईआईटीज। उनके बियॉन्ड Linear algebra में डिस्कस करने के लिए कुछ नहीं है, और उ-, उनके बियॉन्ड Linear algebra आपके GATE exam में भी कुछ आ नहीं सकता, ठीक है। तो forty, less than forty hours में आपका Linear algebra complete हो सकता है वर्ल्ड के सबसे बेस्ट टीचर के साथ, गिलबर्ट स्ट्रैंग। उसके बाद एमआईटी का एक प्लेलिस्ट है Probability Statistics का, वो आप देख सकते हो Probability Statistics के लिए, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वैसे कैलकुलस का भी मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में लिंक। मशीन लर्निंग में थोड़ा डिफिकल्टी आप फेस करोगे चीजें फिगर आउट करने के लिए, पर मैं प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वैसे एप्टीट्यूड का भी, और Dbms का तो हमारा ही डेटा वेयरहाउसिंग हमने अपने पेड कोर्स में डाला है, पर उसके अलावा जो भी सारे टॉपिक्स GATE DA में है वो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में है, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी DSA के लिए कौन सा प्रिफर कर सकते हो आप फ्री रिसोर्स, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप ट्राई कर सकते हो। पर अगर आप मेरे साथ प्रिपेयर करना चाहते हो, मेरे पर्सनल गाइडेंस के अंदर विक्रम सर से पढ़ना चाहते हो डेटा स्ट्रक्चर्स, अल्गोरिदम, Python, जो DSA आज के टाइम पे आईआईटी कानपुर के प्लेटफॉर्म पे भी टीच किए हैं, टीच किए हैं वहां पे, ठीक है। और वैसे ही मैथमेटिक्स हमारे धीरज सर ने पढ़ाया है, जो बाईजूस में भी काम कर चुके हैं।
और मशीन लर्निंग के जो हमारे फैकल्टी है वो कोडिंग के मल्टीपल प्लेटफॉर्म से मशीन लर्निंग AI सब्जेक्ट पढ़ा चुके हैं। तो सबसे बेस्ट टीचर्स हैं हमारे पास, सबसे बेस्ट टीम है डेटा साइंस AI की। आपका बहुत टाइम बचा सकता हूं मैं, क्योंकि टाइम का ही बहुत ज़्यादा रेस है अभी, और आपका बहुत ही स्मूथ प्रिपरेशन मैं करा सकता हूं GATE exam तक, अगर आप हमारे साथ प्रिपेयर करना चाहते हो। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं, आप डिस्काउंट डिस्काउंट मत पूछा करिए, क्योंकि फीस बढ़ा के मैं नहीं रखता हूं ताकि आपको एक डिस्काउंट कूपन कोड दूं, फिर आप भी खुश हो जाओगे कि फीस कम हो गया, देखो डिस्काउंट कूपन कोड लगाने के बाद। उतना टाइम ही नहीं बचता, उतना टाइम ही नहीं बचता। फीस पहले से एडजस्ट किया हुआ है कि स्टूडेंट को डिफिकल्टी ना हो, ठीक है, और मेरे को भी डिफिकल्टी ना हो। 8500 फीस रिक्वायर्ड है, 8500 फीस रिक्वायर्ड है, समझ लीजिए। और इसमें ये सिर्फ मेरा अकेले का कोर्स नहीं होता, यहाँ पे टीचर्स का भी शेयर होता है। तो आप समझ लीजिए कि 8500 फीस मिनिमम फीस है। अगर इतना मैं अमीर होता तो आज के टाइम पे मैं क्या बोलते हैं, एसी में, एसी के रूम में अभी बैठ के वीडियो बना रहा होता। जो भी आप फीस देते हो वो पूरा का पूरा टीचर्स के सैलरी पे करने में जाता है, स्टूडियो के रेंट में जाता है। एसी नहीं है इस स्टूडियो में अभी के टाइम पे। तो आप समझ लीजिए कि ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो मेरे साथ प्रिपेयर करने के लिए, मैं अपना पूरा ईमानदारी के साथ आपको प्रिपरेशन कराऊंगा। आप कभी भी मुझे रात को भी मैसेज करोगे ना, मैं अवेलेबल रहता हूँ। इतना मन से मैं गाइड करता हूँ स्टूडेंट्स को, मुझे पसंद है करना। अपनी GATE exam के प्रिपरेशन के टाइम मैंने ड्रीम देखा था कि मुझे ये करना है। पैसे नहीं कमा रहा हूँ ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, कमा रहा हूँ, पर एक्सपेंस इतने सारे हैं कि नहीं बचता कुछ आज के टाइम पे, ठीक है। एक्सपेंस बहुत ज्यादा है, क्योंकि पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस कोर्स की, फैकल्टीज की, मेरे घर की, सब मेरे पे है। और फीस भी कम से कम लेनी है, तो इतनी कम से कम फीस पॉसिबल है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो हमारे साथ प्रिपेयर करने के लिए, आप डेफिनेटली प्रिपेयर करिए। आपके लिए जितना एक कोर्स इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए जितना एग्जाम इंपॉर्टेंट नहीं है, उससे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मेरे लिए एग्जाम है। मुझे प्रूव करना है, ठीक है, कि मैं रैंकर्स डेवलप करूंगा इस नए ब्रांच में। ये नया ब्रांच मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं इस नए ब्रांच में अपना एक अलग लेवल का इम्पैक्ट छोड़ना चाहता हूं। तो आपके लिए जितना इंपॉर्टेंट नहीं है, उससे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मेरे लिए, मेरे टीम के लिए ब्रांच है। ओके, अगर आप इंटरेस्टेड हो डेफिनेटली आप हमारे साथ प्रिपेयर कर सकते हो। नेक्स्ट लेवल का डेडिकेशन मैं दिखाऊंगा आपके प्रिपरेशन में। तो इतना ही था इस वीडियो में। 8500 फीस है, फीस बताया नहीं मैंने आपको। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then bye.